Hello students, very good evening to all of you. I Hina welcome you all in Agriculture Adda247. तो कैसे हैं आप गाइस, कैसी आप लोग की प्रिपरेशन चल रही है? रात के 9 बज रहे हैं और हम लोग कर रहे हैं plant pathology की क्लास। ओके, तो स्टूडेंट्स जैसा कि आप लोग को पता है बेटा कि लास्ट कुछ क्लासेस से, very good evening Arushi, last कुछ क्लासेस से हम लोगों ने डिजीजेस के बारे में पढ़ा और इससे पिछली वाली क्लास में हम लोगों ने वायरस के क्लासिफिकेशन के बारे में पढ़ा है। नो डाउट थोड़ा सा बोरिंग वायरस का क्लासिफिकेशन था क्योंकि उसमें काफ़ी सारे ऑर्डर्स और काफ़ी सारी फैमिलीज़ के नाम हमें लर्न करने थे एक्चुअली, तो उनके बारे में भी हम लोग पढ़ चुके हैं। पर बेटा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, एग्जाम्स में एक्चुअली पूछी जाती हैं, तो सो that हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी और हमारे लिए पढ़नी भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी। ठीक है, तो चलो वो तो हम लोगों ने लास्ट क्लास में पढ़ लिया है। ठीक है, वेरी गुड इवनिंग शुरबी। तो बेटा आ, अब आज जो हमारी क्लास है इसमें हम लोग को पढ़ना है fastidious vascular bacteria के बारे में। Fastidious vascular bacteria मीन्स जो वेस्कुलर सिस्टम क्या होता है, वेस्कुलर सिस्टम जो होता है जनरली बेटा प्लांट में जब हम वेस्कुलर सिस्टम की बात करते हैं तो प्लांट में आपका वेस्कुलर सिस्टम क्या होता है, जो वाटर एंड मिनरल्स को ट्रांसपोर्ट करता है, राइट right? जैसे लाइक आपके जाइलम हो गए, फ्लोएम हो गए, ठीक है। तो इन पोर्शंस में जनरली जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आपके इन्फेक्शन कॉज करते हैं those are called vascular bacteria, right. Very good evening Rachna. तो ये जो आपके बैक्टीरिया होते हैं बेटा इनको बोला जाता है वेस्कुलर बैक्टीरिया, ठीक है, जो आपके जनरली जाइलम या फिर फ्लोएम वाले पोर्शन पे इन्फेक्शन करते हैं, तो इसीलिए इनको बोला जाता है fastidious vascular bacteria. क्या बोलते हैं? Fastidious vascular bacteria बोलते हैं, ठीक है। चलो अब हम विदाउट डिले अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं बेटा, ठीक है। हम्म तो आज के थॉट के साथ हम आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। तो आज का थॉट आप लोगों की स्क्रीन पे है, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। सक्सेस की सबसे खास बात ये है कि वो सिर्फ मेहनत करने वालों वाले लोगों पर ही फिदा होती है, ठीक है। तो कितना अच्छा थॉट किसी ने बड़ी शिद्दत से लिखा है कि सक्सेस की सबसे खास बात यही है कि वो मेहनत करने वालों पर ही फिदा होती है। तो बेटा जो अच्छे से पूरी शिद्दत से मेहनत करता है सक्सेस भी उसी को मिलती है, सक्सेस भी उसी के पास आती है। तो इसलिए आप लोगों को भी क्या बनना है, मेहनती बनना है, मेहनत करनी है ताकि आपकी सक्सेस भी आपके आ, आपके ऊपर फिदा हो जाए और आपके पास आ जाए, ठीक है। चलो अब हम लोग आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। ओके, तो दिस your ये आप लोग की स्क्रीन पे जैसे कि आप लोग देख रहे हो fastidious vascular bacteria, ठीक है। तो fastidious वेस्कुलर जो बैक्टीरिया होते हैं बेटा, जैसा कि मैंने आप लोग को बताया कि जनरली ये ऑर्गन स्पेसिफिक है, ठीक है। क्या है? Organ specific. Organ specific specific means कि जैसे ये आपके क्या, मैंने क्या बताया कि वेस्कुलर सिस्टम, वेस्कुलर सिस्टम क्या होता है प्लांट का, जो आपका जाइलम या फिर फ्लोएम वाला रीजन होता है, ठीक है। जाइलम या फ्लोएम वाला जो रीजन होता है इसको जनरली हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं वैस्कुलर सिस्टम। तो ऐसी सिस्टम्स पे जनरली जो आपका जाइलम या फ्लोएम वाला रीजन होता है, यहाँ पर जनरली जो आपके बैक्टीरिया इन्फेक्शन कॉज करते हैं those are called fastidious vascular bacteria, right. अब ये जो आपके बैक्टीरिया होते हैं बेटा, फास्ट, ये आपके fastidious vascular bacteria होते हैं, इनको हम आर एल बी भी बोलते हैं, ठीक है। आर एल बी मतलब आपके रिकेट्सिया लाइक बैक्टीरिया, क्या बोलते हैं इन्हें? इन्हें हम रिकेट्सिया लाइक बैक्टीरिया भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये चीज आप लोग ध्यान रखना कि एग्जाम में अगर आपसे पूछता है रिकेट्सिया लाइक बैक्टीरिया आरएलबी, तो आरएलबी कुछ नहीं है, आरएलबी आपका क्या है, fastidious vascular bacteria को ही हम क्या बोलते हैं, रिकेट्सिया लाइक बैक्टीरिया बोलते हैं, ठीक है। दूसरी चीज, ये आपके प्रोकैरियोटिक्स होते हैं। डेफिनेटली सारे बैक्टीरिया हमारे प्रोकैरियोट्स होते हैं, लाइक, अ, आपके प्रिमिटिव, अ, न्यूक्लियस इनमें प्रेजेंट होता है, तो ये सारे बैक्टीरिया हमारे क्या होते हैं, प्रोकैरियोट्स होते हैं, ठीक है। दूसरी चीज ये क्या कह रहा है, देयर न्यूट्रिशन न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट। अगर बेटा हम इनके न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट की बात करते हैं तो इनका जो न्यूट्रिशनल इनका जो न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट होता है बेटा, ये जनरली आपका क्या होता है, ये आपका, अ, refuse grow on routine bacteriological media. ये आपके किसी भी, अ, रूटीन बैक्टीरियोलॉजिकल मीडिया, इससे क्या मतलब है बेटा कि ये जो आपके बैक्टीरिया होते हैं जनरली ये आपके, अ, पर्टिकुलरली किसी आर्टिफिशियल मीडिया में ग्रो नहीं करते, राइट। ये अब देखो जैसे हमने पढ़ा कि ये आपके क्या है, पार्ट स्पेसिफिक है, ऑर्गन स्पेसिफिक है। अब देखो अगर हम नॉर्मल मीडिया बनाते हैं, ठीक है, बैक्टीरियल मीडिया अगर बनाते हैं, उसमें इन्हें ग्रो करने की सोचते हैं तो ये कैसे ग्रो करेगा, क्योंकि ये तो ऑर्गन स्पेसिफिक प्लांट है, सॉरी ऑर्गन स्पेसिफिक पैथोजन है। अब उसको तो पर्टिकुलर ऑर्गन चाहिए ना, वो ऑर्गन की कंडीशन तो हम उसको, अ, अ, ये नहीं दे सकते आर्टिफिशियल में, तो इसलिए ये चीज़ भी हमारे माइंड में स्पेसिफिक हो जाती है बेटा कि ये, अ, जो आपके बैक्टीरिया है ये क्या है, स्पेसिफिक है, ठीक है। ये बैक्टीरिया आपके स्पेसिफिक है, ऑर्गन स्पेसिफिक है, तो इस वजह से हम इन्हें क्या नहीं कर सकते हैं, हम उन्हें किसी भी, अ, आर्टिफिशियल कंडीशन में ग्रो नहीं कर सकते, because these bacteria are completely specific for a part of plant, ठीक है, क्योंकि ये प्लांट के एक पार्ट के लिए स्पेसिफिक है, इसलिए हम इन्हें एक आर्टिफिशियल, अ, ये मीडिया में ग्रो नहीं कर सकते। तो ये तीनों चीजें क्लियर हो गई। इन्हें हम क्या बोलते हैं, रिकेट्सिया लाइक बैक्टीरिया बोलते हैं, ठीक है। ये हमारे प्रोकैरियोट्स होते हैं। और अगर हम इनकी न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट की बात करते हैं, अगर हम इनकी, अ, आपकी, अ, ये, अ, नेच-, फूड की बात करते हैं, तो ये आपकी नेचुरल कंडीशन में ही ग्रो करते हैं, ये आपकी आर्टिफिशियल कंडीशन में ग्रो नहीं कर पाते, because they need specific organ to grow, क्योंकि उन्हें प्लांट का स्पेसिफिक ऑर्गन चाहिए जहां पर वो अपनी ग्रोथ करते हैं, ठीक है। तो ये चीज हमें क्लियर हो गई। चलो अब इसके बाद हम लोग पढ़ते हैं RLB are restricted mostly to xylem और फ्लोएम। तो ये जनरली आपके रिस्ट्रिक्टेड होते हैं कहाँ पर, जाइलम या फिर फ्लोएम को लेकर के, ठीक है। देखो बेटा, ये जनरली आपके जाइलम या फ्लोएम वाले पार्ट में ही इन्फेक्शन करते हैं। तो मैंने आप लोगों को बताया कि इस वजह से ये क्या होता है, इनका जो न्यूट्रिशनल लेवल होता है ये पर्टिकुलरली यहाँ पर ही स्पेसिफिक होता है, इसी वजह से ये आपके किसी और कंडीशन में ग्रो नहीं कर पाते हैं, राइट। अब देखो दूसरी चीज ये क्या कह रहा है, common habit for both is insect body fluid. ये जनरली आपके, आ, आपके लीफ हॉपर्स के थ्रू या आपके वेक्टर्स के थ्रू बेटा ये ट्रांसमिट करते हैं, ठीक है। जनरली क्या करते हैं आपके जो आ, ये वेक्टर्स होते हैं, ठीक है, उनके ऊपर इंसेक्ट वेक्टर्स के थ्रू ये क्या करते हैं, डिजामिनेट होते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, ठीक है। तो ये जो आपके बैक्टीरिया होते हैं जनरली इनके लिए इंसेक्ट वेक्टर, इंसेक्ट्स जो है बेटा ये इनके लिए ट्रांसमिशन का, डिजामिनेशन का बहुत अच्छा काम करते हैं, ठीक है। वेरी गुड इवनिंग रोज। ओके, चलो अब हम नेक्स्ट रिप्रोडक्शन की अगर हम बात करते हैं बेटा, तो बैक्टीरिया है तो डेफिनेटली या तो इसमें क्या होगा, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा या फिर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा। यहाँ पर ये जो बैक्टीरिया है बेटा, इसमें जो आपका रिप्रोडक्शन होता है जनरली ये इसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, और एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन में यहाँ पर कौन सा है, बाइनरी फिजन होता है, ठीक है। ये चीज ध्यान रखेंगे कि यहाँ पर जो इसमें रिप्रोडक्शन का फीचर है क्या बता रहा है, बाइनरी फिजन बता रहा है कि यहाँ पर रिप्रोडक्शन जो होता है बेटा वो आपका बाइनरी फिजन के थ्रू होता है। तो बाइनरी फिजन मैंने बताया था, बाइनरी फिजन किसका मोड है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का मोड है, ठीक है, क्योंकि सेक्सुअल में तो हमारे तीन ही आते हैं, ट्रांसडक्शन आता है, ट्रांसफॉर्मेशन आता है एंड कॉन्जुगेशन आता है, ठीक है। कौन कौन से आते हैं, ट्रांसडक्शन, ट्रांसफॉर्मेशन एंड कॉन्जुगेशन। ये तीनों जो हमारे मोड हैं बेटा ये आपके सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के होते हैं। और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की अगर हम बात करते हैं तो उसमें बाइनरी फिजन होता है, फ्रेगमेंटेशन होता है, बडिंग होता है, ठीक है। ये हमारे कुछ टाइप्स होते हैं जो क्या करते हैं, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं। तो यहाँ पर ये बैक्टीरिया भी क्या करता है बेटा, बाइनरी फिजन करता है। और बाइनरी फिजन में आप लोगों को याद होगा मैंने क्या बताया था, ठीक है, सेप्टा फॉर्म करता है अंदर से, फिर उसके बाद कंप्लीट क्रॉस वॉल फॉर्म कर लेता है, ठीक है, और फिर उसके बाद दोनों अलग-अलग हो जाते हैं। मैंने बताया था ना, अगर आपको याद नहीं होगा तो मैं फिर से बता देती हूँ। देखो इस तरीके से बैक्टीरिया होता है, ऐसे उसके अंदर से एक अलग सी वॉल होती है, इसके अंदर आपका बैक्टीरिया का न्यूक्लियर ये डीएनए प्रेजेंट होता है इस तरीके से, ठीक है। तो धीरे-धीरे क्या होता है कि यहाँ पर ये जो अंदर वाला पोर्शन है ये अलग से एक सेप्टा बनाना शुरू कर दे-, देता है इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से सेप्टा बनाना शुरू कर देता है और यहाँ पर डीएनए जो है रेप्लिकेट करने लगता है। तो जब डीएनए यहाँ पर रेप्लिकेट करता है तो ये सेप्टा धीरे-धीरे क्या होता है, बढ़ने लगता है, ठीक है। सेप्टा धीरे-धीरे जो है ये बढ़ने लगता है और डीएनए रेप्लिकेट करके दोनों पार्ट्स में अलग-अलग डीएनए आ जाता है। और फिर उसके बाद ये सेप्टा जो है बेटा ये बाहर से कंप्लीटली क्या बना देता है, क्रॉस वॉल फॉर्मेशन कर देता है, ठीक है, इस तरीके से क्रॉस वॉल फॉर्मेशन ये कर देता है और धीरे धीरे क्या होता है, ये बाहर की जो वॉल है ये दोनों अलग-अलग हो जाती हैं, इस तरीके से अलग-अलग हो जाती है, दोनों के पास अलग-अलग डीएनए आ जाता है। तो ये प्रोसेस मैंने आप लोगों को बताया था कि ये प्रोसेस आपका बाइनरी फिजन का होता है। बात समझ में आ गई? तो ये वाला प्रोसेस क्या बाइनरी फिजन का, और ये जो बैक्टीरिया है ये आपका बाइनरी फिजन वाली प्रोसेस को ही फॉलो करता है। ठीक है, अब इफेक्टिव ड्रग हम देख लेते हैं इसके लिए कि अगर ये इन्फेक्शन करता है तो इसके लिए इफेक्टिव ड्रग क्या होगा। तो इफेक्टिव ड्रग जो है बेटा इसके लिए पेनिसिलिन जो है वो इसके, ए, penicillin is effective against RLB. Penicillin इसके लिए इफेक्टिव होता है। ठीक है, पेनिसिलिन जो ड्रग है वो इसके लिए इफेक्टिव है। क्यों इफेक्टिव है बेटा? इसलिए इफेक्टिव है क्योंकि इन बैक्टीरिया में सेल वॉल मिलती है। ठीक है, ये ऐसे प्रोकैरियोट्स हैं, इनमें आपकी सेल वॉल प्रेजेंट होती है। और पेनिसिलिन किस पे अटैक करता है? मैंने बताया था कि पेनिसिलिन सबसे पहले बेटा उसकी सेल वॉल पे अटैक करता है, सेल वॉल को ब्रेक कर देता है। अब देखो सेल वॉल जैसे ही ब्रेक होगी, सेल वॉल जैसे ही टूटेगी तो बॉडी के सारे ऑर्गन्स क्या होंगे, बाहर आ जाएँगे और बैक्टीरिया की डेथ हो जाएगी। बात समझ में आ गई? जैसे कि हमारी बॉडी में हमारी स्किन है, अगर पूरी बॉडी से स्किन निकल जाए तो सारे ऑर्गन्स बाहर आ जाएँगे ना। ठीक है, या फिर अगर हमारी पूरी बोन्स अगर टूट जाएँ, बाहर निकल जाएँ तो क्या होगा, सारे ऑर्गन्स बाहर निकल जाएँगे और हम मर जाएँगे, है ना। तो वही चीज यहाँ पर बैक्टीरिया के साथ भी होती है बेटा कि जैसे ही पे-, पेनिसिलिन उस पर एक्ट करता है, उसकी सेल वॉल को ब्रेक कर देता है, तो बैक्टीरिया के सारे ऑर्गन्स बाहर आ जाते हैं और बैक्टीरिया की अल्टीमेटली डेथ हो जाती है। ठीक है, तो ये आपका पेनिसिलिन इसके अगेंस्ट इफेक्टिव होता है और सल्फा ड्रग भी इसको इनहिबिट कर सकता है। बात समझ में आ गई? सल्फा ड्रग भी इसको इनहिबिट कर लेता है और पेनिसिलिन भी इसके अगेंस्ट क्या करता है, बहुत इफेक्टिवली वर्क करता है, ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को खत्म कर लेता है। तो इतना हम लोग को समझ में आ गया बेटा, इतना हमें क्लियर हो गया fastidious, अ, vascular bacteria के बारे में, इतना हमें समझ में आ गया बेटा। अभी मैंने स्टार्टिंग की, स्टार्टिंग में ही बताया था कि ये जनरली प्लांट के फ्लोएम और जाइलम पे वर्क करते हैं, किसी भी प्लांट में। ठीक है, फ्लोएम और जाइलम में इन्फेक्शन कॉज करते हैं। ठीक है, तो चलो इतनी चीजें हमें क्लियर हो गई। प्रोटो, ये क्या होते हैं आपके प्रोकैरियोट्स होते हैं, वॉल्ड प्रोकैरियोट्स होते हैं जिनमें आपकी वॉल मिलती है, सेल वॉल प्रेजेंट होती है। अब सेल वॉल प्रेजेंट होती है तो इसके अगेंस्ट हम पेनिसिलिन यूज कर सकते हैं, क्योंकि बिकॉज आई टोल्ड यू कि पेनिसिलिन जो है वो सेल वॉल पे वर्क करता है। रिप्रोडक्शन की अगर हम यहाँ पर बात करें तो बाइनरी फिजन होता है। अगर हम न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट की बात करें तो ये स्पेसिफिक है क्योंकि वैस्कुलर बैक्टीरिया है, तो इस वजह से बेटा ये आपका कहाँ पर ग्रो करता है, वैस्कुलर है, इस वजह से ये बैक्टीरिया जो है ये आपके स्पेसिफिक रीजंस पे ग्रो करता है, like your phloem and xylem. तो इतनी चीज क्लियर हो गई। और इंसेक्ट वेक्टर्स के थ्रू ये एक जगह से दूसरी जगह आपके ट्रांसमिट होते हैं। बात समझ में आ गई? चलो अब हम लोग नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। RLB can be divided into Different divided into three groups. तो ये जो आरएलबीज होते हैं बेटा, रिकेट्सिया लाइक बैक्टीरिया जो आपके होते हैं, fastidious vascular bacteria जो होते हैं बेटा, इनको हम थ्री पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, ठीक है। अब किन थ्री पार्ट्स में हम इनको डिवाइड करते हैं एक बार हम ये देख लेते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट आता है बेटा हमारा xylem limited RLB. Xylem limited RLB मतलब जो बैक्टीरिया आपके सिर्फ जाइलम में इन्फेक्शन करते हैं, वैस्कुलर सिस्टम में भी वो क्या कर रहे हैं, सिर्फ जाइलम में इन्फेक्शन कर रहे हैं, ठीक है। अब देखो दूसरे होते हैं फ्लोएम लिमिटेड आरएलबी, मतलब फ्लोएम में इन्फेक्शन कर रहे हैं। कहाँ इन्फेक्शन कर रहे हैं, फ्लोएम में इन्फेक्शन कर रहे हैं, राइट। और दूसरे होते हैं हमारे non tissue restricted RLB. Non tissue restricted RLB जो आपके किसी भी टिश्यू में इन्फे-, की, जो किसी भी टिश्यूज के लिए रेस्ट्रिक्टेड नहीं है, जो कहीं पर भी आपके, अ, इन्फेक्शन कर देते हैं, ठीक है। तो नॉन टिश्यू रिस्ट्रिक्टेड आरएलबी भी आपके होते हैं। कुछ तो इसमें स्पेसिफिक होते हैं जो सिर्फ जाइलम में आपका इन्फेक्शन करते हैं, ठीक है, जाइलम लिमिटेड है, कुछ आपके फ्लोएम लिमिटेड है और कुछ आपके नॉन टिश्यू रिस्ट्रिक्टेड आरएलबी होते हैं, ठीक है। गुड इवनिंग बच्चों। अब देखो फर्स्ट हम बात कर लेते हैं जाइलम लिमिटेड आरएलबी की। तो जाइलम लिमिटेड आरएलबी क्या होते हैं इनके बारे में भी हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। तो जो जाइलम लिमिटेड आरएलबी होते हैं बेटा, तो क्या कह रहा है उसके बारे में, the cell usually have well defined cell wall and plasma membrane. क्या बोल रहा है कि ये जो सेल्स होती हैं बेटा, ये जो बैक्टीरिया होते हैं, इनकी सेल जो होती है वेल, इनकी सेल्स में वेल डिफाइंड सेल वॉल होती है। वेल डिफाइंड सेल वॉल का मतलब होता है कि ये कंप्लीटली आपके सेल वॉल से कवर्ड होते हैं। इस तरीके से ये बैक्टीरिया होते हैं और इनके बाहर से आपकी प्रॉपर जो होती है वो सेल वॉल बनी हुई होती है। So these bacteria have well defined cell wall and well defined plasma membrane. तो इसके अंदर एक प्रॉपर आपकी सही सी लेयर होती है प्लाज्मा मेम्ब्रेन की और बाहर से एक प्रॉपर लेयर होती है सेल वॉल की, right. So understand this point, ये पॉइंट समझ में आ गया। These cell usually have well defined cell wall and plasma membrane, right. चलो अब हम नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, triple layer in the structure. इनके स्ट्रक्चर में ट्रिपल लेयर होती है। ट्रिपल लेयर कैसे होती है, देखो बाहर की एक्सटर्नल ये हो गई, फिर इसके अंदर एक प्रॉपर सेल वॉल हो गई और फिर अंदर प्लाज्मा मेम्ब्रेन की एक प्रॉपर लेयर हो गई। तो इनकी बॉडी में बेटा ट्रिपल लेयर होती है, ठीक है। दूसरी चीज, ये आपके ग्राम नेगेटिव होते हैं। क्या होते हैं बेटा, ग्राम नेगेटिव होते हैं। अब क्योंकि ये ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया होते हैं तो इस वजह से बेटा ये आपका कौन सा कलर शो करेंगे, just because of these bacteria are gram negative, so these bacteria shows pink colour, ठीक है। ये बैक्टीरिया कैसा कलर शो करेंगे, पिंक कलर शो करेंगे। मैंने आप लोगों को बताया भी था कि जो आपके ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया होते हैं, राइट, जो आपके ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया होते हैं वो कैसा कलर शो करते हैं, दो शोज पर्पल कलर, वो क्या करते हैं आपका पर्पल कलर शो करते हैं। लेकिन जो आपके ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया होते हैं बेटा वो कौन सा कलर शो करते हैं, वो आपका पिंक कलर शो करते हैं और gram positive bacteria purple colour show करते हैं। इसका रीजन भी मैंने आप लोगों को बताया था कि just because gram positive bacteria में जो लेयर होती है वो ज़्यादा थिक होती है और जो आपके ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है उनमें जो लेयर होती है वो थिन होती है। तो जब भी हम स्टेनिंग करते हैं बेटा, तो स्टेनिंग के टाइम पे जो आपका काउंटर स्टेन है, ठीक है, जो आपका काउंटर स्टेन होता है सेफ्रेनिन, वो ज़्यादा अच्छे से कौन एब्जॉर्ब करता है, वो ज़्यादा अच्छे से आपका ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया एब्जॉर्ब करता है। Gram positive bacteria methylene blue, methylene blue जो हम फर्स्ट स्ट्रेन डालते हैं उसको बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब करता है। सो that जो आपके ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है बेटा वो आपके ब्लू कलर एब्जॉर्ब करते हैं और जो आपके ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है वो आपके काउंटर स्टेन में सेफ्रेनिन, अ, को एब्जॉर्ब करते हैं और पिंक कलर शो करते हैं, ठीक है। तो ये चीज समझ में आ गई। जाइलम लिमिटेड आरएलबी में इतना चीजें आप लोगों को समझ में आ गया। ओके, चलो अब हम लोग आगे देखते हैं। अब, अ, दूसरे कैरेक्टर्स इनमें हम देख लेते हैं। बेटा ये आपके नॉन मोटाइल होते हैं। नॉन मोटाइल मीन्स ये आपके मूव नहीं कर सकते। देखो मोटाइल बैक्टीरिया वो होते हैं जो आपके एक स्पेस से दूसरे स्पेस में मूव कर सकते हैं, लेकिन ये जो बैक्टीरिया होते हैं बेटा ये आपके एक स्पेस से दूसरे स्पेस में मूव नहीं कर सकते। They can't move from one space to another space, ठीक है। सो that ये आपके क्या होते हैं, नॉन मोटाइल होते हैं, राइट। दूसरी चीज ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया होते हैं। बात समझ में आ गई। तो आपके जाइलम, अ, जो आपके जाइलम रिस्ट्रिक्टेड बैक्टीरिया होते हैं वो क्या होते हैं, आपके नॉन मोटाइल होते हैं, मींस किसी दूसरे प्लेस पे नहीं जा सकते। अगर उन्होंने जाइलम में इन्फेक्शन किया है तो वो जाइलम वाले पार्ट में ही रहेंगे, दूसरे फ्लोएम वाले पार्ट में वो नहीं जा पाएंगे, because they don't have legs to move, they don't have flagella to move, क्योंकि उनके पास फ्लैजिला नहीं होता है मूव करने के लिए। इसके अलावा उनके पास, अ, कोई भी आपके स्यूडोपोडियाज नहीं प्रेजेंट होते, so they can't move, okay, वो मूव नहीं कर सकते, राइट। दूसरी चीज ये क्या कह रहा है, ग्राम नेगेटिव होते हैं, तो ग्राम नेगेटिव होते हैं, so this shows pink colour, okay. Oxidase negative, तो ऑक्सीडेज नेगेटिव, तो ये क्या होते हैं, ऑक्सीजन की इन प्रेजेंस में वर्क नहीं करते। अब देखो ये बॉडी के बिल्कुल अंदर रह रहे हैं, कहाँ रह रहे हैं, बिल्कुल अंदर रह रहे हैं, सो that इनको ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट नहीं है, प्लांट के अंदर थोड़ी ना ऑक्सीजन जाएगी बिल्कुल, है ना। तो ये क्या रह रहे हैं, आपके जाइलम वाले पार्ट में रहना है, तो जाइलम वाला पार्ट कहाँ है, प्लांट के अंदर प्रेजेंट है, तो इसलिए बेटा ये आपके क्या होते हैं, ऑक्सीडेज नेगेटिव होते हैं, ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट इन्हें नहीं होती है। दूसरी चीज कैटालेज पॉजिटिव, कैटालेज पॉजिटिव, और कैटालेज पॉजिटिव क्या होता है बेटा, कैटालेज एक्चुअली एक टेस्ट होता है, ठीक है, ये एक टेस्ट होता है, वहां पर हम आइडेंटिफाई करते हैं कि बैक्टीरिया आपका कैटालेज पॉजिटिव है या नहीं है। अब देखो कैटालेज पॉजिटिव होने का मतलब क्या है बेटा, कि जब भी हम इसमें हाइड्रोजन सल्फाइड या फिर हम इसमें एचसीएल डालते हैं ना, जब भी हम इसमें एसिड डालते हैं, हाइड्रोजन सल्फाइड या एचसीएल डालते हैं, तो ये क्या करता है, अगर ये कैटालेज पॉजिटिव होगा तो ये बबल फॉर्मेशन करेगा, ठीक है, ये क्या जैसे ही हम उसमें डालते हैं ना बैक्टीरिया को, एक स्लाइड पे रखते हैं और उसके ऊपर हमने HCl डाल दिया, H2SO4 डाल दिया, तो वो बबल्स बनाने लगता है बड़े बड़े। लेकिन अगर वो बबल्स नहीं बनाएगा, दैट वी कैन अंडरस्टैंड कि ये बैक्टीरिया कैटलेज नेगेटिव है। ठीक है, अगर वो बबल प्रोड्यूस नहीं करता, जैसे शूडोमोनास है, शूडोमोनास जो बैक्टीरिया है बेटा वो बबल प्रोड्यूस करता है। ठीक है, वो क्या करता है, बबल प्रोड्यूस करता है। तो जब वो बबल प्रोड्यूस करता है तो हम उससे ये आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये बैक्टीरिया बबल प्रोड्यूस कर रहा है, तो ये क्या है आपका कैटलेज पॉजिटिव है। लेकिन जो बैक्टीरिया आपका बबल प्रोड्यूस नहीं करेगा, those bacteria are those bacteria are catalase negative. तो ये जो बैक्टीरिया है बेटा ये भी आपका कैटलेज पॉजिटिव होता है। ठीक है, ये आपका बबल प्रोडक्शन करता है, जिस वजह से हम इसको क्या कंसीडर करते हैं, कैटलेज पॉजिटिव हम इसको कंसीडर करते हैं। बात समझ में आ गई। तो नॉन मोटाइल होते हैं मींस मूव नहीं कर सकते हैं, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया होते हैं मींस ये those are pink pink in colour, oxidase negative होते हैं तो ऑक्सीजन की कोई रिक्वायरमेंट ही नहीं है इन्हें, और ये कैटलेज पॉजिटिव होते हैं मींस ये बबल प्रोडक्शन करते हैं when we are going to observe the test catalase. इतनी बात समझ में आ गई, ये चीज क्लियर हो गई। H2S hydrogen sulphide, H2S, uh, H2S नहीं बेटा, H2SO4, H2SO4 होता है आपका हाइड्रोजन सल्फाइड। ठीक है, ओके, ये सल्फ्यूरिक एसिड जिसको हम बोलते हैं। ठीक है, चलो अब हम नेक्स्ट स्लाइड देख लेते हैं। एक मिनट, इसके सिम्टम्स भी तो थे। हाँ, अब देखो, अब हम इसके सिम्टम्स की बात कर, कर लेते हैं। तो सिम्टम्स इसके क्या होते हैं बेटा, मार्जिनल नेक्रोसिस होती है। इसमें जो लीफ वाला पोर्शन है उसमें मार्जिनल नेक्रोसिस होती है, मीन्स उसमें लीफ का जो बिल्कुल किनारे वाला पार्ट होता है, ठीक है, इस तरीके से लीफ यहाँ दिखाई दे रहा है क्या, ये बीच में विजिबल हो रहा है? जल्दी से बताओ, यहाँ बीच में दिखाई दे रहा है या फिर मैं इस तरफ बनाऊं, जल्दी बताओ। मैम कैटलिस्ट बेटा, कैटलिस्ट एक्चुअली जो टेस्ट हैं वो बायोकेमिकल होते हैं, वो हम बैक्टीरिया को बैक्टीरिया के लिए करते हैं कि ये टेस्ट कर सकता है या नहीं कर सकता। अगर कोई बैक्टीरिया किसी टेस्ट के लिए पॉजिटिव है तो उसको फिर यूटिलाइज, उसके लिए रिसर्च के अकॉर्डिंग आप उसको फिर यूटिलाइज कर सकते हो। जैसे कि अगर आपको रिसर्च में कहीं पर यूज़ करना है उसको, तो वहाँ पर आप उसको रख करके यूटिलाइज कर सकते हो। इसलिए डिफरेंट टाइप के टेस्ट करे जाते हैं, जैसे कैटलेज हो गया और ऑक्सीडेज हो गया, ऐसे ही बहुत सारे टेस्ट होते हैं जो करे जाते हैं। तो रिसर्च के लिए अगर उन्हें यूज़ करना हो तो कर, तो हम उन्हें टेस्ट करते हैं। ठीक है, ऐसा ऐसा कुछ नहीं है। अनिल कुमार दिखाई दे रहा है, ओके ठीक है जी। अब देखो बेटा, तो ये जैसे लीफ हो गई, ठीक है, तो लीफ का जो ये बिल्कुल किनारे वाला पोर्शन होता है, ये बिल्कुल साइड वाला जो मार्जिनल पोर्शन होता है बेटा, ये पोर्शन येलो होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। इस पोर्शन में जब आपकी नेक्रोसिस होती है तो ये वाला पोर्शन जो है बिल्कुल येलो हो जाता है, ठीक है। तो जब भी इन बैक्टीरिया का जो आपके जाइलम स्पेसिफिक जो आपके ये बैक्टीरिया होते हैं, आरएलबीज होते हैं, रिकेट्सिया लाइक बैक्टीरिया होते हैं बेटा, जैसे ही इनका इन्फेक्शन होता है तो आप लीफ में उस इन्फेक्शन को आइडेंटिफाई कर सकते हो, नेक्रोसिस हो जाती है, मार्जिनल नेक्रोसिस होती है, ठीक है। लीफ का जो बिल्कुल किनारे वाला पोर्शन है वो कंप्लीटली येलो हो जाता है, ठीक है। अब हम ससेप्टेबिलिटी अगर हम देखते हैं बेटा, तो ये आपके टेट्रासाइक्लिन के लिए ससेप्टेबल होते हैं। किसके लिए ससेप्टेबल होता है? टेट्रासाइक्लिन के लिए ससेप्टेबल होते हैं। अगर आप इसमें टेट्रासाइक्लिन वाला ड्रग डालते हो, अगर आप इसमें टेट्रासाइक्लिन वाला ड्रग यूज करते हो बेटा, तो टेट्रासाइक्लिन का जो ड्रग होता है जनरली वो इसके लिए काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होता है, तब आप इन्फेक्शन से उस प्लांट को बचा सकते हो, ठीक है। अब हम यहाँ पर एग्जाम्पल देखें तो यहाँ पर एग्जाम्पल है Pierce disease of grape vine, ठीक है, Pierce disease of grape vine इसका एग्जाम्पल हो गया, and almond leaf scorch, almond almond leaf scorch जो है एंड पियर्स डिजीज जो है ग्रेप वाइन की, उन वो जनरली आपकी जाइलम स्पेसिफिक डिजीज होती है। जाइलम लाइक आपके आरएलबीज जो होते हैं, रिकेट्सिया लाइक बैक्टीरिया, वो आपके कॉज करते हैं, ठीक है। ओके, चलो अब हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं phloem limited RLB. Phloem limited RLB का मतलब है बेटा कि ऐसे बैक्टीरिया जो जनरली आपके फ्लोएम में ही इन्फेक्शन करते हैं, ठीक है। कहाँ पर इन्फेक्शन करते हैं? ओनली फ्लोएम वाले पोर्शन पे वो ज्यादा इन्फेक्शन करते हैं, ठीक है। तो इन बैक्टीरिया के बारे में हम लोग देख लेते हैं। They they are mostly rigid rod. ये आपके जनरली क्या होते हैं, इस टाइप के रॉड शेप होते हैं, ठीक है। और रॉड शेप होते हैं तो वहां से हमारे माइंड में एक चीज क्लिक करती है कि रॉड शेप है तो इस वजह से ये क्या होंगे आपके बैसिलस होंगे। कैसे होंगे बेटा? बैसिलस होंगे। जस्ट because मैंने आप लोगों को इससे पहले वाली क्लास में भी बताया था कि राउंड शेप कौन होते हैं, कोकाई होते हैं, बताई थी ये बात। राउंड शेप आपके कोकाई होते हैं और रॉड शेप क्या होते हैं, बैसिलाई होते हैं। तो ये चीज हमें क्लियर हो गई कि ये आपके रॉड शेप है तो ये क्या होंगे आपके बैसिलस होंगे, ठीक है। फ्लोएम लिमिटेड जो आरएलबी होंगे बेटा वो क्या होंगे आपके स्पेसिफिक रॉड शेप्ड होंगे, ठीक है। ओके, देन आता है आपका gram negative and sensitive to penicillin. ये भी आपके ग्राम नेगेटिव होते हैं, ठीक है। ग्राम नेगेटिव है तो ग्राम नेगेटिव से हमें एक चीज और क्लिक कर गई, पिंक इन कलर, ठीक है। ग्राम नेगेटिव है तो मींस पिंक इन कलर, इनका कलर जो होगा वो पिंक होगा, ठीक है। और सेंसिटिव टू पेनिसिलिन, ये जनरली पेनिसिलिन के लिए सेंसिटिव होते हैं। जैसे जाइलम लाइक बैक्टीरिया था तो वो किसके लिए सेंसिटिव था, टेट्रासाइक्लिन के लिए सेंसिटिव था। लेकिन यहाँ पर जो फ्लोएम लाइक आरएलबी है बेटा, ये आपका पेनिसिलिन के लिए सेंसिटिव है। आ गई बात समझ में? वो भी आपका ग्राम नेगेटिव था और यहाँ पर ये भी आपका क्या है, ग्राम नेगेटिव है। तो both are pink in colour, दोनों के दोनों कैसे हैं आपके, पिंक कलर के हैं। बात समझ में आ गई? ठीक है, चलो अब हम दूसरा पढ़ते हैं डबल मेम्ब्रेन और The cell wall and cytoplasmic membrane. अब देखो इससे पहले हमने पिछली वाली में क्या पढ़ा था, वो आपकी ट्रिपल लेयर थी और ये जो है ये डबल लेयर है, ठीक है। जाइलम लाइक जो हमारा बैक्टीरिया आरएलबी था बेटा, जाइलम आरएलबी जो था वो हमारा xylem limited RLB triple layer था, और ये जो आपका फ्लोएम लिमिटेड आरएलबी है ये क्या है, डबल लेयर्ड है। आगे बात समझ में, ये जनरली आपका क्या है, डबल लेयर्ड है, ठीक है। अब इसके बाद अगर हम बात कर लेते हैं तो can not grown on in vitro cultivation और इन विट्रो कंडीशन। अब देखो सिमिलर चीज है, ठीक है, सिमिलर चीज यहाँ पर बता रहा है कि ये आपका in vitro cultivation, in vitro cultivation का मतलब होता है, इन विट्रो कल्चर का मतलब होता है बेटा जो आपकी लैब कंडीशन होती है। और लैब कंडीशन में हम कब ग्रो करते हैं, जब हम खुद से मीडिया बनाते हैं, है ना, लैब में हम खुद से मीडिया बनाते हैं। अब यहाँ पर हम लैब में अगर मीडिया बनाएंगे तो ये ये जो आपका बैक्टीरिया है ग्रो नहीं करेगा, because because these bacteria are organ specific, क्योंकि ये जो बैक्टीरिया है बेटा आपके ये ऑर्गन स्पेसिफिक है। इससे पहले भी मैंने बताया था कि जाइलम वाला जो बैक्टीरिया है, ठीक है, जाइलम वाला जो बैक्टीरिया है वो भी आपका क्या करेगा, इस तरीके से बाहर ग्रो नहीं करेगा। बात समझ में आई, इस तरीके से वो आपका बाहर ग्रो नहीं करेगा। कहाँ करेगा, प्लांट के सिर्फ जाइलम वाले पार्ट में ही करेगा। और फ्लोएम भी जो है बेटा वो भी आपके सिर्फ क्या करेगा, फ्लोएम वाले पार्ट पे ही ग्रो करेगा, because these both micro organisms are organ specific, क्योंकि इनकी जो कंडीशन है वो स्पेसिफिकली वो ऑर्गन ही प्रोवाइड करेगा। बात समझ में आ गई, वो स्पेसिफिकली कौन प्रोवाइड करेगा, ऑर्गन ही प्रोवाइड करेगा। बात समझ में आ गई। तो चलो ये चीज हमें क्लियर हो गई, can not grown on in vitro condition. कहाँ ग्रो नहीं करते, इन विट्रो कंडीशन में ये ग्रो नहीं करते क्योंकि ये ऑर्गन स्पेसिफिक है। तो ये तीनों चीजें क्लियर हो गई। रॉड शेप होते हैं तो मतलब बैसिलाई होते हैं, पेनिसिलिन के लिए सेंसिटिव है और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है। डबल मेम्ब्रेन होती है, इनमें दो लेयर होती है, ठीक है, और कभी भी आपकी आर्टिफिशियल कंडीशन में ग्रो नहीं करते हैं। इतना समझ में आ गया। चलो अब हम नेक्स्ट देख लेते हैं सिम्टम्स। अब इससे पहले xylem like xylem like RLB का सिम्टम क्या था, उसमें लीफ के मार्जिन वाले पार्ट में नेक्रोसिस हो जाती है, ठीक है। यहाँ पर क्या है, येलोइंग ऑफ यंग लीफ। यहाँ पर आपकी क्या होती है बेटा, जो यंग लीव्स है मींस न्यू लीव्स है आपकी, यंग लीव्स जो है बेटा उसमें येलोइंग हो जाएगी, ठीक है। जो नई नई लीव्स हैं आपकी वो बहुत जल्दी आपकी येलो कलर की हो जाएंगी। क्यों? क्योंकि उनमें क्लोरोसिस हो जाएगा, नेक्रोसिस हो जाएगा। जो क्लोरोफो क्लोरोफिल है वो ब्रेक हो जाएगा और क्लोरोफिल के ब्रेक होने की वजह से लीव्स का जो कलर है बेटा वो येलो कलर में कन्वर्ट हो जाएगा। बात आ गई समझ में? लीव्स का जो कलर है वो येलो कलर में कन्वर्ट हो जाएगा। Okay, so young leaves are yellow in colour and stunting. यहाँ पर प्लांट की जो ग्रोथ है बेटा वो क्या हो जाएगी, स्टंट हो जाएगी, ठीक है। तो प्लांट की जो ग्रोथ है वो यहाँ पर रुक जाएगी। इसके अलावा इसके अलावा जो आपकी यंग लीव्स है वो क्या हो जाएंगी, येलो इन कलर। तो यंग लीव्स आपकी येलो कलर की हो जाएंगी और प्लांट की जो ग्रोथ है वो स्टंट हो जाएगी, ठीक है। आ, मैम आप कहाँ हो, सही से नहीं दिखाई दे रहा। बच्चों आप लोग को दिखाई नहीं दे रहा है क्या? मैं तो स्टूडियो में ही हूँ, तो मैं नहीं दिखाई दे रही हूँ आप लोग को। जल्दी से बताओ, मैं आप लोग को विजिबल नहीं हूँ क्या? स्टूडेंट्स बेटा जल्दी से कमेंट करो, आप लोग को दिखाई दे रहा है या नहीं दिखाई दे रहा है, जल्दी से बताओ। ऐसा तो हो ही नहीं सकता क्योंकि मैं स्टूडियो से पढ़ा रही हूँ तो यहाँ से तो सब कुछ विजिबल होता है। बच्चा आप लोग को दिखाई दे रहा है या नहीं दिखाई दे रहा है, जल्दी से कमेंट करके बताओ मुझे। ऐसा तो हो ही नहीं सकता यार कि यहाँ से दिखाई ना दे, जल्दी से कमेंट करके बताओ। दिखाई तो दे रहा है, चलो ठीक है। अब हम लोग ये हम लोगों ने जाइलम रिस्ट्रिक्टेड के बारे में पढ़ लिया, ठीक है। अब इसके बाद हम लोगों ने फ्लोएम रिस्ट्रिक्टेड के बारे में भी पढ़ लिया। एक सेकेंड, हाँ अब हम लोग थोड़ा सा इसका ट्रांसमिशन पढ़ लेते हैं, ठीक है। अब हम लोग पहले इसका ट्रांसमिशन पढ़ लेते हैं। ट्रांसमिशन मीन्स कि ये एक से दूसरे में किस तरीके से स्प्रेड होता है, ठीक है। एक से दूसरे में किस तरीके से बेटा ये स्प्रेड होता है, थोड़ा सा हम लोग ये देख लेते हैं, ठीक है। क्योंकि सिम्टम्स हम लोगों ने इसके पढ़ लिए हैं कि ग्रोथ को स्टंट कर लेता है। स्टंट मीन्स ग्रोथ जो है वो रुक जाती है, ठीक है। ग्रोथ जो है वो स्टंट हो जाती है, रुक जाती है और ये लीव्स की येलोइंग हो जाती है। There is a yellowing of young leaves. Young leaves जो है वो आपकी येलो हो जाएंगी एंड ग्रोथ जो है वो स्टंट हो जाएगी, राइट। इसके बाद हम लोगों को पढ़ना है अब ट्रांसमिशन के बारे में कि ये एक से दूसरे में किस तरीके से ट्रांसमिट होता है, किस तरीके से ये डिजामिनेट करता है। बात समझ में आ गई। अब देखो, transmission is by leaf hopper, dodder and grafting. देखो इसका जो ट्रांसमिशन है बेटा वो लीफ हॉपर के थ्रू होता है, ठीक है। लीफ हॉपर जो है वो इसके एज अ वेक्टर की तरह काम करता है, ये उसकी बॉडी के ऊपर चला जाता है, ठीक है। और वहां से ये क्या होता है, जहां लीफ हॉपर जाएगा फिर वहां जाकर के ये फिर अपनी लैंडिंग कर लेता है और वहां पर इन्फेक्शन कॉज करता है। बात समझ में आ गई। तो ये लीफ हॉपर के थ्रू आपका स्प्रेड होता है। इसके अलावा डॉडर के थ्रू भी स्प्रेड होता है, ठीक है, और ग्राफ्टिंग के थ्रू भी। अगर आप ऐसे प्लांट की ग्राफ्टिंग करते हो जिसमें ऑलरेडी क्या है, फ्लोएम इन्फेक्शन है, ठीक है, फ्लोएम में आपका आरएलबी है, रिकेट्सिया लाइक बैक्टीरिया का इन्फेक्शन है बेटा। अगर आप ऐसे प्लांट को लेते हो ग्राफ्टिंग के लिए तो वो दूसरे प्लांट में जहां आप उसको ग्राफ्ट करोगे एज अ शियन या स्टॉक, अगर आप उसको ग्राफ्ट करते हो तो वहां पर वो क्या करता है, इन्फेक्शन कॉज करता है, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। आशुतोष त्रिपाठी, बहुत दिनों बाद तुम्हारा कमेंट दिखाई दे रहा है बेटा, काफी दिन बाद क्लास में आए हो लगता है मुझे।
चलो इसका एग्जाम्पल हम लोग देख लेते हैं। तो इसका एग्जाम्पल है बेटा सिट्रस ग्रीनिंग, ठीक है, इसका एग्जाम्पल है सिट्रस ग्रीनिंग। तो citrus greening is transmitted by citrus psylla, ठीक है। सिट्रस ग्रीनिंग जो है बेटा ये आपका एग्जाम्पल है और सिट्रस ग्रीनिंग जो है वो ट्रांसफर होता है आपका सिट्रस साइला के थ्रू, ठीक है, सिट्रस साइला के थ्रू। और ये स्पीशीज है सिट्रस साइलिना। कौन सी स्पीशीज है? सिट्रस साइलिना की स्पीशीज है। और यहाँ पर इन्फेक्शन जो है वो आपका जनरली सिट्रस साइला के थ्रू आपका इन्फेक्शन जो है वो ट्रांसमिट होता है। बात समझ में आ गई? चलो ठीक है, अब हम आगे पढ़ लेते हैं। तो हम लोगों ने आ, आपके जो रिकेट्सिया लाइक बैक्टीरिया जो आपके जाइलम में इन्फेक्शन करते हैं उनके बारे में भी पढ़ लिया, और जो आपके फ्लोएम में इन्फेक्शन करते हैं उनके बारे में भी पढ़ लिया, ठीक है। अब हम लोग पढ़ेंगे बेटा नॉन टिश्यू रिस्ट्रिक्टेड आरएलबीज के बारे में, ठीक है। नॉन टिश्यू रिस्ट्रिक्टेड आरएलबीज के बारे में, जो अभी तक ये क्या थे, टिश्यू रिस्ट्रिक्टेड थे, या तो जाइलम में इन्फेक्शन कर रहे थे या फिर फ्लोएम में इन्फेक्शन कर रहे थे। अब हम लोग पढ़ेंगे जो आपके नॉन टिश्यू रिस्ट्रिक्टेड है, मतलब कहीं पर भी इन्फेक्शन कर सकते हैं। Okay, there is a no need to sorry, कोई बात नहीं, you are very welcome in the class. Okay चलो, they are also found in parenchyma. ये कहाँ कहाँ मिलते हैं? तो parenchyma and meristematic cells of yellow, yellows of grape vine, chlorosis and apple proliferation, carrot proliferation and necrosis of grape vine. देखो कितनी सारी जगह मिलता है, ठीक है, कितनी सारी जगह मिलता है। देखो कहाँ कहाँ मिलता है, पैरेन्काइमा में मिलता है, ठीक है, जो पैरेन्काइमा वाला पार्ट होता है प्लांट का वहां ये आपके आरएलबीज मिलते हैं, ठीक है। जो रिकेट्सिया लाइक, जो आपके non tissue rickettsia like bacteria है ये आपके प्लांट के पैरेन्काइमा वाले पार्ट में मिल जाएंगे। इसके अलावा मेरिस्टेमेटिक सेल्स में मिल जाएंगे, राइट। इसके अलावा ये आपके ग्रेपवाइन सेल्स में मिल जाएंगे, ओके। क्लोरोसिस, क्लोरोसिस भी कॉज करते हैं, इसलिए आपके लीफ वाले पार्ट में भी मिल जाएंगे, right. Apple proliferation and proliferation and necrosis of grapevine, grapevine के नेक्रोसिस और क्लोरो ये प्रोलिफरेशन में भी ये बैक्टीरिया आपको मिल जाएंगे। बात समझ में आ गई? तो इतनी चीजें क्लियर हो गई बेटा जितनी चीजें मैंने आप लोगों को बताई, राइट, इतनी चीजें क्लियर हो गई जितनी मैंने बताई आप लोगों को। हम लोगों ने आज के लेक्चर में जाइलम लाइक जाइलम लाइक जो आपके आरएलबीज होते हैं उनके बारे में पढ़ा, फ्लोएम लाइक जो आपके आरएलबीज हैं उनके बारे में पढ़ा। तो ये कुछ चीज़ें थी बेटा जो स्पेसिफिक थी और ये एग्जाम में पूछी जाती हैं, ठीक है। तो ये जो टॉपिक है बेटा एग्जाम में काफ़ी बार आपका एग्जाम में पूछा जाता है कि जो आपके आरएलबीज हैं वो कितने, उनको किस तरीके से डिवाइड करा गया है, ठीक है। तो जैसे टिश्यू स्पेसिफिक है तो उनको हम जाइलम और फ्लोएम के अकॉर्डिंग डिवाइड करते हैं कि भाई जाइलम जो स्पेसिफिक होते हैं वो अलग होते हैं, फ्लोएम स्पेसिफिक आपके अलग होते हैं, इसके अलावा नॉन टिश्यू स्पेसिफिक आपके अलग होते हैं ऑर्गेनिजम्स जितने भी होते हैं, ठीक है। और इसके अलावा इसमें जो इनके इन्फेक्शन होता है तो एक चीज इसमें कॉमन होती है बेटा, ये सारे के सारे आपके ग्राम नेगेटिव होते हैं, ठीक है। ये चीज इसमें कॉमन होती है कि ये सारे के सारे आपके ग्राम नेगेटिव होते हैं। दूसरी चीज कैटालेज पॉजिटिव होते हैं, ठीक है।
ग्राम नेगेटिव होते हैं, कैटलेज पॉजिटिव होते हैं। और तीसरी चीज, आपके नॉन टिश्यूज को छोड़ करके, नॉन टिश्यूज आरएलबी को छोड़ करके बाकी ये जो दोनों हैं बेटा ये आपके नॉन मोटाइल होते हैं, ठीक है। बाकी जो आप जाइलम और फ्लोएम वाले जो आपके बैक्टीरिया होते हैं ये आपके नॉन मोटाइल होते हैं। नॉन मोटाइल होते हैं मींस ये इनमें आपके स्यूडोपोडियाज या आपके लेग्स या आपके फ्लैजेला जो है, जो भी आप बैक्टीरिया जो है मूव करने के लिए यूज करता है वो जनरली वो ऑर्गन्स यहाँ पर प्रेजेंट नहीं होते हैं। इतनी चीज़ क्लियर हो गई। ऐसे ऑर्गन्स यहाँ पर प्रेजेंट नहीं होते हैं जो जनरली बैक्टीरिया जो है वो मूवमेंट के लिए यूज करता है, लाइक आपके फ्लैजेला हो गए, स्यूडोपोडियाज हो गए। तो ये जनरली इनमें कॉमन फैक्टर है जो आपको देखने को मिलता है। बात समझ में आ गई। तो यहाँ पर ये बेटा आपका कॉमन फैक्टर है कि ग्राम पॉजिटिव, ग्राम नेगेटिव होते हैं, नॉन मोटाइल होते हैं, कैटलिस्ट पॉजिटिव होते हैं, ठीक है। तो ये कुछ चीजें यहाँ पर कॉमन है। अब देखो ग्राम नेगेटिव होते हैं, just because these bacteria are gram negative, तो यहाँ से आप लोग ये आइडेंटिफाई कर लेना कि इसका कलर कौन सा होता है, क्योंकि कई बार एग्जाम में इसका कलर भी पूछता है, ठीक है, कि आपका ये जो जाइलम लाइक ये जो आपका रिकेट्सिया लाइक बैक्टीरिया होता है, आरएलबी होता है, ये कौन सा कलर शो करता है स्टेनिंग में। तो देखो ये ग्राम नेगेटिव है इसलिए ग्राम स्टेनिंग देगा, ठीक है। इसमें हम जो स्टेनिंग करेंगे वो ग्राम स्टेनिंग करेंगे और ये आपको जो कलर देगा वो कौन सा कलर देगा, हमेशा पिंक कलर देगा। क्यों पिंक कलर देगा? Just because this is the gram negative bacteria. तो ये कुछ चीजें आप लोगों को ध्यान में रखनी है बेटा, ठीक है। और दूसरी चीज, जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ कि चीजों को लिंक करके पढ़ो, चीजों को हमेशा लिंक करके पढ़ो, ठीक है। मैं आपको हमेशा पढ़ाती भी चीजों को लिंक करके हूँ, क्योंकि बेटा देखो इतनी सारी चीजें ब्रेन में रखना इज नॉट पॉसिबल कि आप हर टाइम पे इतनी सारी चीजों को रखो, ठीक है। लेकिन अगर हम चीज़ों को कनेक्ट करके पढ़ते हैं, लिंक करके पढ़ते हैं, तो वो चीज़ें ज़्यादा टाइम तक हमारे दिमाग में रहती हैं। जैसे मैं आप लोगों को हमेशा पढ़ाती हूँ कि फंगल इन्फेक्शन जो है ये हमेशा ध्यान रखो कि फंगस जो है ज़्यादातर उसको ह्यूमिडिटी की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है, तो जहाँ पर ह्यूमिड कंडीशन ज़्यादा होगी वहाँ पर फंगल इन्फेक्शन सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। कुछ आपके ड्राई फंगस भी होते हैं, पर जनरली जो फंगस है बेटा उसको ज़्यादातर जो रिक्वायरमेंट होती है वो ह्यूमिडिटी की होती है। तो आप most of the most of the cases में अगर आप देखोगे बेटा तो जो जितने भी आपके इन्फेक्शन होते हैं ह्यूमिडिटी वाले, वो आपके जनरली फंगल इन्फेक्शन सबसे ज़्यादा होते हैं। आप बैक्टीरियल इन्फेक्शन में देखोगे तो रेनी डेज में सबसे ज़्यादा आपके जो डिजीज़ होती है वो रेनी डेज में होती है, प्लांट्स में भी, ठीक है। तो मैंने आप लोगों को एक डिजीज़ में बताया भी था कि जो सबसे ज़्यादा इन्फेक्शियस जो सीज़न होता है जनरली वो अक्टूबर का या फिर जुलाई अगस्त का होता है। क्यों? ये आपका मानसून पीरियड होता है। इस टाइम पे जनरली क्या होता है, मानसून आते हैं और रेनफॉल ज़्यादा होता है, ठीक है। और जो सबसे कम इन्फेक्शन होता है मार्च के टाइम पे होता है, क्योंकि समर सीजन पीक पे होता है, ठीक है। तो ऐसे ये पर्टिकुलर आपके टाइम पीरियड होते हैं जिनमें जनरली अगर आप सोइंग करते हो तो वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट होती है, क्योंकि अगर ऐसे टाइम पे हम सोइंग करते हैं बेटा, जैसे रेनी सीजन में सोइंग कर दी, तो उस टाइम पे आपके इन्फेक्शन के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। बात समझ में आ गई? तो अगर आप अपना प्रोडक्शन, अपनी प्रोडक्टिविटी इंप्रूव करना चाहते हो तो ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है बेटा कि आप क्या करो, प्रोडक्शन को थोड़ा सा ध्यान में रखने के लिए आप सोइंग टाइम अपना पर्टिकुलरली डिसाइड करो, ठीक है। सोइंग टाइम आप डिसाइड करो और वेदर का भी ध्यान रखो, ठीक है। हाँ, एक चीज़ तो मैं बताना ही भूल गई, आप लोग दिन की एग्रोमेट्रोलॉजी वाली क्लास भी कर सकते हो। एक्चुअली आज मैं थोड़ा सा क्लास में लेट हो गई थी, कुछ टेक्निकल एरर हो गया था बेटा, तो आप लोग दिन की एग्रोमेट्रोलॉजी वाली जो दो से तीन होती, नहीं मेरी तो तीन से चार होती है, हाँ तो तीन से चार वाली जो क्लास होती है उस क्लास को आप अटेंड कर सकते हो, क्योंकि दो से तीन तो मेरी पेड क्लास होती है ओपीएससी वाली, तो आप तीन से चार वाली क्लास आप अटेंड कर सकते हो बेटा मेट्रोलॉजी वाली, ठीक है, क्योंकि मेट्रोलॉजी भी आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है, तो आप उसको भी अटेंड कर सकते हो। चलो अब हम, आज की क्लास हमारी ख़त्म हो गई, अब हम लोग थोड़ा सा ऑब्जेक्टिव्स पे आ जाते हैं। तो आप लोग के लिए ऑब्जेक्टिव हो गया, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन आप लोग की स्क्रीन पे है, nucleoid present in which organism. Nucleoid जो है वो कौन से ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट होता है? बैक्टीरिया में होता है, प्लांट में होता है, वायरस में होता है, या फिर ऑल ऑफ दीज। किस किस में बैक्टीरिया, किस किस में आपका न्यूक्लियोइड प्रेजेंट होता है? फटाफट से आंसर करो बेटा। न्यूक्लियोइड कहाँ प्रेजेंट होता है, जल्दी से आंसर कीजिए। बैक्टीरिया में होता है, प्लांट में होता है, वायरस में होता है, या फिर ऑल ऑफ दीज। ट्वेल्व स्टूडेंट्स हैं, ट्वेल्व के ट्वेल्व स्टूडेंट्स फटाफट से आंसर दीजिए बेटा, ट्वेल्व आंसर चाहिए मुझे, जल्दी से सारे स्टूडेंट आंसर कीजिए। न्यूक्लियोइड कहाँ प्रेजेंट होता है, कौन से ऑर्गेनिज्म में न्यूक्लियोइड प्रेजेंट होता है? रोज फरीन कह रही हैं वायरस में, अच्छा जी ओके। बाकी बच्चे भी आंसर करो भाई, जल्दी आंसर करो बेटा। कहाँ न्यूक्लियोइड प्रेजेंट होता है, किसकी बॉडी में न्यूक्लियोइड प्रेजेंट होता है? आ, सूरज कह रहे हैं प्लांट्स में। Shailendra Rajput from Kannauj Uttar Pradesh, okay बेटा, welcome in the class. Shiv Shivraj कह रहे हैं सी आंसर वायरस, अच्छा जी ओके ठीक है। सारे बच्चे आंसर करो और जल्दी आंसर करो बेटा। न्यूक्लियोइड किसकी बॉडी में प्रेजेंट होता है, कहाँ प्रेजेंट होता है nucleoid, tell me very fast. हाँ शिवराज, आपका आंसर मैंने देख लिया, आपने सी आंसर किया है वायरस, ओके ठीक है। बाकी बच्चे भी आंसर करो बेटा, जल्दी से आंसर करो, कहाँ प्रेजेंट होता है न्यूक्लियोइड, फटाफट से बताओ। आरुषि कह रही हैं सी, ओके ठीक है। बाकी बच्चे भी आंसर करो बेटा, जल्दी से आंसर कीजिए, जल्दी से आंसर कीजिए बेटा। आशुतोष त्रिपाठी कह रहे हैं प्लांट्स। अब ना आप लोग की पिटाई होने वाली है, ठीक है। न्यूक्लियोइड कितनी बार मैं क्लास में बता बताती हूँ कि बैक्टीरिया की बॉडी में प्रेजेंट होता है। Just because nucleus is, uh, not bounded from any membrane और nucleus is not present in any specific region, that's why the nucleus present inside bacteria we called it nucleoid. हम इसको क्या बोलते हैं? न्यूक्लियोइड बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि बैक्टीरिया की बॉडी में जो, अ, न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है ना, जो डीएनए प्रेजेंट होता है बेटा, वो किसी भी मेम्ब्रेन से, किसी भी लेयर से कवर्ड नहीं होता है। कितनी बार बताई है ये चीज़ आप लोगों को, बताई है ना। देखो इस तरीके से ये बैक्टीरिया है, इसकी बॉडी में इस तरीके से न्यूक्लियोइड पड़ा होता है, ठीक है। ये किसी स्पेसिफिक मेम्ब्रेन से हमेशा स्ट्रक्चर बना के दिखाती हूँ, फिर भी भूल जाते हो, बताओ। देखो मैंने बताया था, कितनी बार बताया हुआ है कि ये पर्टिकुलर स्पेसिफिकली किसी भी लेयर से मिलके, लेयर से नहीं घिरा हुआ होता है, किसी भी प्रॉपर स्पेस में नहीं होता है। इस वजह से इसको हम क्या बोलते हैं? न्यूक्लियोइड बोलते हैं। और न्यूक्लियोइड कहाँ प्रेजेंट होता है? बैक्टीरिया में प्रेजेंट होता है। ओके, वायरस में तो बेटा न्यूक्लिक एसिड बोलते हैं हम। वायरस में क्या बोलते हैं? न्यूक्लिक एसिड बोलते हैं। जो उसमें डीएनए या आरएनए जो भी प्रेजेंट होता है आपका, उसको हम क्या बोलते हैं? न्यूक्लिक एसिड बोलते हैं। और प्लांट्स में तो ये होता ही नहीं है न्यूक्लियोइड, प्लांट में तो न्यूक्लियस होता है, because plant belongs to eukaryotes. बताया था प्रोकैरियोट्स एंड यूकैरियोट्स। जितने भी प्रोकैरियोट्स होते हैं सबकी बॉडी में क्या होता है? न्यूक्लियोइड होता है, जस्ट because उनकी बॉडी में कोई स्पेसिफिक रीजन नहीं होता है न्यूक्लियस के लिए, ठीक है। और यूकैरियोट्स में तो होता है यार, और प्लांट्स तो यूकैरियोट्स में आते हैं। कैसी बात कर रहे हो आप लोग, ठीक है। चलो अब हम दूसरे क्वेश्चन में आते हैं। Wheat seed that contain a black powder. किसने बताया था कि जो वीट सीड है उसमें ब्लैक पाउडर होता है और जो ब्लैक सब्सटेंस है वो ही इसमें पॉइजनस सब्सटेंस है? कौन से साइंटिस्ट ने बताया था बताइए जल्दी से। टिलेट ने बताया था, बीबी मुनकर ने बताया था, ईएम फ्राइज ने बताया था, या फिर पीए मिचेल ने बताया था? फटाफट से आंसर कीजिए इसका बेटा, जल्दी से आंसर कीजिए, क्या आंसर होगा इसका? Wheat seed that contain a black powder. Okay बच्चा ठीक है, चलो आ गया ना समझ में सबको, वेरी गुड। ओके जल्दी से बताओ, wheat seed that contain black powder. Wheat seed जिसमें ब्लैक पाउडर होता है वो ब्लैक पाउडर जो है काफी ज्यादा पॉइजनस है। ओके, और इसमें जो ब्लैक सब्सटेंस होता है वो ही सबसे ज्यादा स्ट्रांगली इफेक्टिव होता है, वो ही सबसे ज्यादा इन्फेक्शन करता है। ये चीज किसने बताई थी मुझे जल्दी से बताओ। टिलेट ने बताई थी, बीबी मुनकर ने बताई थी, ईएम फ्राइज ने बताई थी, या फिर पिचल ने बताई थी? आ, सूरज कह रहे हैं बी, सूरज कह रहे हैं बीबी मुनकर आंसर है। अच्छा जी, बाकी बच्चे भी आंसर कीजिए बेटा, बाकी बच्चे भी बताइए कि क्या आंसर होगा इसका।
जल्दी बताओ फरीन, आंसर करो बेटा जल्दी से, जल्दी से बताओ क्या आंसर होगा इसका। Wheat seed that contain black powder, wheat seed जो है वो ब्लैक पाउडर को कंटेन करता है, ये किसने बताया था? आशुतोष त्रिपाठी बी। बहुत दिन से क्लास नहीं कर रहे हैं ना, इसलिए पढ़ना वढ़ना सब छोड़ दिया मुझे लग रहा है ना। बी आंसर, आरुषि भी कह रही है बी आंसर है। सही से देखो बेटा, सही से देखो, मैं पढ़ा चुकी हूँ इसे। कहाँ कहाँ रहते हो आजकल? हाँ नहीं, बिल्कुल भी नहीं। जिनका आंसर बी है उनका आंसर बिल्कुल गलत है, मुझे ये बताते हुए बहुत दुख हो रहा है। ओके, इसका आंसर है टिलिट। बताया था मैंने कि टिलिट ने ये प्रूफ किया था कि जो भी वीट में ब्लैक सब्सटेंस है, राइट, जो भी वीट में ब्लैक सब्सटेंस है बेटा, वो ब्लैक सब्सटेंस जो है वो आपका सबसे ज़्यादा पॉइजनस होता है, वो ही सब्सटेंस बहुत ज़्यादा पॉइजनस होता है, और ये टिलिट ने बताया था, राइट। बीबी मुनकर ने तो कॉटन की रेजिस्टेंट वेराइटीज दी थी बेटा, बीबी मुनकर ने इंडिया में कॉटन की रेजिस्टेंट वेराइटीज दी थी। ओके, उन्होंने रेजिस्टेंट वेराइटीज डेवलप करी थी। Okay, resistant varieties of cotton, cotton wilt के अगेंस्ट उन्होंने रेजिस्टेंट वेराइटीज डेवलप की थी। अगर हम ई एम फ्राइज की बात करते हैं तो ई एम फ्राइज को क्या बोला जाता है? Linnaeus of, Linnaeus of fungus, Linnaeus of fungi. Fungi में इनको क्या बोला जाता है? लीनियस बोला जाता है। क्यों? क्योंकि लीनियस ने नॉमेनक्लेचर दिया था और ई एम फ्राइज ने किसका नॉमेनक्लेचर दिया था? फंजाइस का नॉमेनक्लेचर दिया था। फंजाइस की नेमिंग करी थी इन्होंने, फंजाइस का नॉमेनक्लेचर दिया था। That's why E M Fries is, E M Fries को क्या बोला जाता है? Linnaeus of mycology, Linnaeus of mycology बोला जाता है बेटा, भूल जाते हो। ओके, कोई बात नहीं। और पीएम मिचेल जो है ये है फादर ऑफ माइकोलॉजी। क्या है आपके फादर ऑफ माइकोलॉजी? ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं बेटा, ठीक है। ये तो पीएम मिचेल है आपके फादर ऑफ माइकोलॉजी, ठीक है। माइकोलॉजी किसकी स्टडी होती है? फंगस की स्टडी होती है, ठीक है। बीबी मुनकर ने आपकी रेजिस्टेंट, ये कॉटन की कॉटन की विल्ट के अगेंस्ट रेजिस्टेंट वेराइटी बनाई थी। इसके अलावा आपके जो टिलिट है, टिलिट ने ये कॉन्सेप्ट दिया था ब्लैक पाउडर का, राइट। और इसके अलावा आपका जो ई एम फ्राइज है उन्होंने क्या, इन्हें क्या बोला जाता है? लीनियस ऑफ माइकोलॉजी बोला जाता है। ओके, ठीक है। अब चलो ये बताओ, इसका आंसर करो। ICAR D DMR is located in, ICAR DMR कहाँ है? ठीक है, directorate of mushroom research, directorate of mushroom research, ICAR directorate of mushroom research कहाँ पर है? सोलन में है, कोलकाता में है, दिल्ली में है या फिर देहरादून में है? फटाफट से आंसर कीजिए बेटा, कहाँ पर है जल्दी से बताओ। डीएमआर, आईसीआर डीएमआर कहाँ है? डायरेक्टरेट ऑफ मशरूम रिसर्च कहाँ पर है? फटाफट से बताइए बेटा, कहाँ पर है ये डायरेक्टरेट ऑफ मशरूम रिसर्च कहाँ पर है? सोलन में है, देहरादून में है, दिल्ली में है या फिर कोलकाता में है? कौन से स्टेट में है? आंसर्स क्विकली स्टूडेंट्स, बेटा जल्दी से आंसर कीजिए आप लोग।
दिल्ली, शिवम कह रहे हैं, अच्छा रचना कह रही हैं सोलन, आरुषि कह रही हैं सोलन, ओके, सूरज कह रहे हैं दिल्ली, D E L H I होता है बेटा। चंद्र ज्योति, चंद्र ज्योति कहाँ, जितेंद्र कह रहे हैं ए, सोलन, आरुषि कह रही हैं सोलन। बेटा जिसका आंसर ए है उसका आंसर बिल्कुल सही है, डीएमआर जो डायरेक्टरेट ऑफ मशरूम रिसर्च है, ठीक है, mushroom research and training centre जो है बेटा वो आपकी सोलन में है, ठीक है, और सोलन आता है आपका हिमाचल प्रदेश में, ठीक है, सोलन जो है वो आपके हिमाचल प्रदेश में आता है, ठीक है। तो मशरूम रिसर्च ये एक्चुअली ये सेंटर आपका पूछा जाता है एग्जामिनेशन में, ठीक है। तो directorate ICR directorate of mushroom research जो है वहां पर एक यूनिवर्सिटी भी है, ठीक है, वाई एस परमार यूनिवर्सिटी जो आपकी आईसीआर एक्रेडिटेड, आईसीआर से एफिलिएटेड यूनिवर्सिटी है, ठीक है। वाई एस परमार यूनिवर्सिटी सबसे ज्यादा फेमस वाई एस परमार यूनिवर्सिटी है, ये नौनी में है, ठीक है, ये कहाँ है, नौनी में है ये यूनिवर्सिटी, ठीक है। इसके लिए भी कई बार पूछा जाता है, तो ये भी आपकी कहाँ है, हिमाचल प्रदेश सोलन में है। कहाँ है, हिमाचल प्रदेश सोलन में है ये यूनिवर्सिटी, ठीक है। और यहाँ पर आईसीआर जो डीएमआर है, ICAR DMR directorate of mushroom research, ये भी आपका सोलन में ही प्रेजेंट है। इसके अलावा एक और इंस्टीट्यूट है पोटैटो रिसर्च इंस्टीट्यूट, ठीक है, पोटैटो रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है बेटा ये शिमला में है, ठीक है, शिमला में है आपका पोटैटो रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है ये आपका शिमला में है, ठीक है। और ये इन सब के लिए जब पूछता है तो शिमला कहाँ है, एचपी में है, ठीक है, कौन से स्टेट में है, एचपी में, ठीक है। तो मैंने तीनों देखो एक क्वेश्चन से हमारे तीन क्वेश्चन सॉल्व हो गए हैं। डीएमआर जो है directorate of medical mushroom research वो भी आपका कहाँ है, सोलन में है, हिमाचल प्रदेश में है। इसके अलावा आपकी वाई एस परमार जो यूनिवर्सिटी है वो भी सोलन में है, ओके। और इसके अलावा आपका जो पोटैटो रिसर्च इंस्टीट्यूट है ये भी आपका शिमला में है, ठीक है। इंडियन पोटैटो आईपीआरआई है एक्चुअली ये इंडियन पोटैटो रिसर्च इंस्टीट्यूट, ठीक है, इंडियन पोटैटो रिसर्च इंस्टीट्यूट भी आपका शिमला में ही प्रेजेंट है। इतनी बात समझ में आ गई। तो बेटा this is all about our today's class of plant pathology. आज की हमारी कंप्लीट क्लास जो है plant pathology की ये आपकी कंप्लीट होती है यहीं, ठीक है। तो चलो अब हम लोग अपने नेक्स्ट जरा इसकी बात कर लेते हैं एएफओ और राजस्थान जेईटी की। तो ये ये आजकल आप आप लोगों के जो एंट्रेंस आ रखा है राजस्थान जेईटी का है, यूपी कैटेट का है, ठीक है। तो आप लोग ये फॉर्म्स अगर चाहो तो फिल कर सकते हो। अगर आप राजस्थान को बिलोंग करते हो तो आप राजस्थान जेईटी का फॉर्म फिल कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा आपके फाउंडेशन फाउंडेशन कोर्सेज तो अभी वाले चल ही रहे हैं, बाकी आपके ये कोर्सेज भी चल रहे हैं और ये अवेलेबल भी हैं। इसके अलावा ओपीएससी का बैच भी आपका चल रहा है, ठीक है, जिसमें मैं आप लोग की क्लास लेती हूँ। ओपीएससी वाली पेड क्लास जो है वो होती है दो से तीन, ठीक है, और तीन से चार मेरी मेट्रोलॉजी की क्लास होती है जो आप लोग जो यूट्यूब में है और फ्री है, ठीक है। और बाकी ये क्लास जो है ये पेड क्लास है, तो अगर आप लोग चाहो तो उसे परचेज भी कर सकते हो, ठीक है। ये आप इसमें कौन सा कोड यूज़ करोगे, Y double four seven A, ठीक है। इस कोड में आप लोग को डिस्काउंट भी मिल जाएगा, तो आप लोग ये कोड यूज़ करके आप एफओ की अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा राजस्थान जेईटी की भी आप प्रिपरेशन कर सकते हैं, ठीक है। डायरेक्टरेट ऑफ मेज रिसर्च, हाँ बेटा है, डायरेक्टरेट ऑफ मेज रिसर्च भी है, बिल्कुल सही बताया आपने। अब ये मैं आपको अगले क्लास में बताऊंगी, ठीक है। आईबीपीएस के बारे में बताइए, आईबीपीएस के बारे में बेटा, आईबीपीएस जो है वो आईबीपीएस में आपका जो फॉर्म होता है एग्रीकल्चर, उसी के लिए तो बता रही हूँ। आईबीपीएस एसओ, आईबीपीएस जो आपका एएफओ का एग्जामिनेशन होता है, ठीक है, एग्रीकल्चर, agriculture Field officer का जो एग्जाम होता है बेटा, उसके, उसके फाउंडेशन बैचेस ऑलरेडी हमारे पास अवेलेबल है, उसकी क्लासेस भी अवेलेबल है, तो आप लोग अगर चाहो तो परचेस कर सकते हो। यहाँ पर आप लोग की जो जॉब है बेटा ये बैंकिंग सेक्टर में लगती है, ठीक है। तो यहाँ पर आपकी बैंकिंग सेक्टर में आपको जॉब मिलती है और ये बिल्कुल सेफ और सिक्योर जॉब होती है, इसीलिए ज़्यादातर एग्रीकल्चर के स्टूडेंट थर्ड ईयर से ही प्रिपरेशन करने लग जाते हैं। तो हमारे पास भी जो बैच है ये काफ़ी सारे थर्ड ईयर के स्टूडेंट्स ने भी परचेज किया, क्योंकि यहाँ पर जो जॉब कॉम्पिटिशन तो आप लोग देख ही रहे हो डे बाई डे बढ़ता जा रहा है बैंकिंग का भी, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर जो जॉब है बेटा ये काफ़ी ज़्यादा एक्चुअली एग्रीकल्चर स्टूडेंट के लिए एक तो हर साल निकलती है, ये भी कन्फर्म है कि हाँ आईबीपीएस का जो कैलेंडर आएगा उसमें आईबीपीएस एसओ की वैकेंसीज पक्का से रहेंगी, ठीक है। जो Agriculture Field officer की वैकेंसी भी उसमें होती है, इसके अलावा राजभाषा की होती है। तो आप लोग के लिए जो है एग्रीकल्चर के लिए Agriculture Field officer की वैकेंसीज होती हैं, ठीक है। तो आप लोग वो, ये वैकेंसीज आप लोग देख सकते हो, ठीक है, इनमें आप लोग अप्लाई कर सकते हो। अभी तो आप लोग की एज है, ग्रेजुएशन कर रहे हो तो इजीली अप्लाई कर सकते हो, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये इनके बैचेस में भी आप लोग ले सकते हो। इसका syllabus जो है यहाँ पर आप लोग को पर्टिकुलरली syllabus वाइज पढ़ाया जाता है, जैसे राजस्थान जेईटी है तो उसके syllabus वाइज बताया जाता है और यहाँ पर इसके एएफओ के syllabus के लिए बताया जाता है। इसमें एज सच कोई syllabus नहीं है बेटा, इसका syllabus जो आपने चार साल में पढ़ा है वही कंप्लीट इसका syllabus है, इसका पर्टिकुलरली कोई syllabus नहीं होता, ठीक है। जो चार साल में पढ़ोगे उसमें जो मेन मेन चीज़ें हैं वही पूछता है, ओके। तो students this is about, this is all about our pathology class. तो अब हम लोग मिलेंगे कल, तो संडे है आई थिंक, ठीक है। तो अब हम लोग मिलेंगे मंडे नाइट में आपका नाइन पी एम के अराउंड, ओके। और मैं आप लोग के लिए लेके आऊँगी नेक्स्ट plant pathology की क्लास, तो बने रहिएगा, stay safe and thank you.